30 जुलाई 2024 को लेबनान की राजधानी बेरूत में हिजबुला के सीनियर कमांडर फवाट शुकुर की इसराइली एरिस्ट्राइक में मौत हो गई थी इसके कुछी घंटो बाद 31 जुलाई 2024 के तड़के इरान की राजधानी तहरान में हमास के राजनूतिक ब्यूरो के मुख्या इसमाईल हानिये के एक हवाई हमले में हत्या हो गई थी हमास हिजबुला और इरान के लिए ऐसे जटके थे जिनें वो कभी भुला नहीं पाएंगे इन तीनों ने शायद कभी अंदाजा भी नहीं लगाया होगा कि इसराइल एक ही जटके में उसके दो कददावर लोगों को ठिकाने लगा देगा और इसके ठीक बाद इसराइली मीडिया ने कैसा दावा किया जिससे इरान, लेबनान और हमास में खलबली मच गई दरसल इसराइली मीडिया ने हमास के सैन्यनेता मोहमद डायफ की हत्या की खबर चलाई थी इस्राइली मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि मुहमद डायफ को 13 जुलाई 2024 को एक एर स्ट्राइक में मार गिराय गया था जिसकी पुष्टी IDF ने 1 अगस 2024 को की थी लेकिन अब हमास के सीनियर नेता उसामा हमदान ने चुपी तोड़ी है उसामा हमदान ने News Agency Associate Press यानी AP को दी एक इंटर्व्यू में बताया कि अलकसम ब्रिगेट्स के कमांडर इनचीफ मुहमद डायफ अभी जीवित है और स्वस्थ है हाला कि ये पहली बार है जब इस्राइली मीडिया के किसी दावे पर हमास के सीनियर लीडर ने प्रतिकरिया दी हो दरसल इस्राइल ने 1 जुन 2024 को मुहमद डायफ को पिछले महिने के रिस्ट्राइक में मार गिराने का दावा किया है वहें डायफ के मौत को लेकर हमास नेता हमदान ने न्यूस अजेंसी एपी से कहा कि हमास का मानना है कि इस्राइल ने डायफ को जुलाए में मारने का दावा किया था और ये दावा उस दिन किया गया था जिस दिन इसराइल ने एक ही बार में 88 फिलिस्तीनियों की जान ले ली थी लेकिन वो सुरक्षित है। इस सब के बीच बड़ा सवाल ये उठता है कि समाइल हानिय की मौत के बावजूद इसराइल मुहम्मद डाइफ के पीछे क्यों पड़ा है। तो आपको बता दे कि मौहम्मद डाइफ 1990 के दशक में अलकासिम ब्रिगेट्स के संस्थापकों में से एक है। और डाइफ की अगवाई में 20 साल से जादा से अलकासिम ब्रिगेट्स गाजा में जिन्दा है। यही वज़ा है कि इसराइल के रडार पर मुहम्मद डाइफ और हमास के नए मुखिया यहया सिन्वार काफी पहले से है। दरसल आइडी एफ का कहना है कि इसराइल पर 7 अकतूबर 2013 के हमले के पीछे मुहम्मद डाइफ और यहया सिन्वार मास्टर मैंड थे। वहीं यहया सिन्वार ने गाजा में हमास के नेता रहे हैं और उन्होंने इसमाइल हानिये की जगे लिए है। यहया सिन्वार साल 2002 में अलकासिम रिगेट्स के मुखिया थे और उन से पहले अलकासिम के मुखिया साला शहादाग्स को भी इसराइल ने मार गिराय था। जिसके मास के लड़ाकों ने इने सुरंगों में इसराली बंद को कुछ छिपा कर रखा हुआ है।